दोस्तों, यदि आपकी भी उम्र सत्रह या सत्रह साल से अधिक हो गई है और आपने अभी तक अपना वोटर कार्ड नहीं बनाया है तो आपको अपना वोटर कार्ड है जो बनवा लेना चाहिए। तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप ऑनलाइन किस प्रकार से घर बैठे अपना वोटर कार्ड है जो बना सकते हो। आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है, केवल आप अपने मोबाइल से या अपने लैपटॉप या कंप्यूटर से घर बैठे ही है जो ऑनलाइन अपना वोटर कार्ड है वो बना सकते हो। तो आज स्टेप बाय स्टेप मैं यही बताने वाला हूं कि आप किस प्रकार से अपना वोटर कार्ड है जो बना सकते हो। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस वीडियो को।
तो दोस्तों, नया वोटर कार्ड बनाने के लिए सबसे पहले आपको इस साइट के ऊपर आना पड़ेगा, राष्ट्रीय मतदाता सेवा पोर्टल के ऊपर। तो N V S P dot in ये लिखोगे तो आपके सामने ये पोर्टल ओपन हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपको अपनी I D बनानी पड़ेगी। यदि आपने दोस्तों यहाँ पर पहले से I D बना रखी है तो आपको यहाँ पर लॉगिन करना होगा। तो आपको इस लॉगिन वाले बटन पर क्लिक करना होगा। अब दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से पोर्टल ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर सबसे पहले अपना यूजर नेम लगाना होगा और पासवर्ड लगाना होगा और यहाँ पर कैप्चा दर्ज करना होगा और लॉगिन बटन पर क्लिक करना होगा। यदि आपके पास में I D नहीं है तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना होगा और आपको यहाँ पर अपना जो अकाउंट है वो क्रिएट कर लेना होगा और बाद में यहाँ पर लॉगिन करना होगा। तो मैं यहाँ पर अपनी I D को लॉगिन कर लेता हूँ। जैसे आप लॉगिन कर लोगे तो आपके सामने फिर से यही पोर्टल है जो ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर आप यदि अपना नया वोटर कार्ड बनाना चाहते हो तो आपको यहाँ पर register as a new elector या वोटर, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार से फॉर्म यहाँ पर आ जाएंगे और आप यहाँ पर जो फॉर्म प्रारूप है वो देख सकते हो और यहाँ पर फॉर्म भरने के जो निर्देश है वो आप यहाँ पर देख सकते हो। यदि आपने पहले से यहाँ पर वोटर कार्ड बना रखा है तो आप उसका जो एप्लीकेशन स्टेटस भी देख सकते हो। तो अब आपको नए मतदाता के रूप में आवेदन करना है तो आपको ये प्रारूप नंबर छह, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। तो दोस्तों जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार से डिटेल्स यहाँ पर आ जाएगी। तो यहाँ पर आप अपनी लैंग्वेज है वो सिलेक्ट कर सकते हो। यदि आप इंग्लिश में करना चाहते हो तो इंग्लिश में और हिंदी में करना चाहते हो तो आप हिंदी में यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर इंग्लिश ही रहने देता हूँ। अब दोस्तों आपको यहाँ पर सबसे पहले अपना जो स्टेट है वो लगाना होगा और इसके बाद में आपको अपना डिस्ट्रिक्ट और इसके बाद में आपको जो पार्लियामेंट है तो वो आपको यहाँ पर लगानी पड़ेगी। इसके बाद में दोस्तों आपको अपनी कंप्लीट जो पर्सनल डिटेल है वो यहाँ पर भरनी पड़ेगी, यानी आपका फर्स्ट नेम है इंग्लिश में और इसके बाद में आपको हिंदी में नाम लिखना होगा। इसके बाद में आपका यदि कोई सरनेम है तो वो लगाना होगा और यहाँ पर सरनेम आपको हिंदी में लगाना होगा। इसके बाद में आपको name of relative of applicant, तो आपको अपने पिता का नाम यहाँ पर लगाना होगा। इसके बाद में हिंदी में पिता का नाम लगाना होगा। इसके बाद में यदि रिलेटिव का कोई सरनेम है तो वो आप यहाँ पर लगा सकते हो हिंदी और इंग्लिश में। इसके बाद में टाइप ऑफ रिलेशन आपको यहाँ से सिलेक्ट करना होगा। इसके बाद में आप यहाँ पर अपना जो मोबाइल नंबर है वो लगा दोगे। यदि आपके पास में मोबाइल नंबर खुद का नहीं है तो आप यहाँ पर अपने रिलेटिव का नंबर भी लगा सकते हो और यदि आपके खुद का है तो आपको यहाँ पर टिक नहीं करना है। और यदि आपके पास में ईमेल आईडी है तो वो भी आप यहाँ पर लगा सकते हो। यदि दी गई ईमेल आईडी अपने किसी रिलेटिव के है तो आप यहाँ पर इसको सिलेक्ट कर लोगे। इसके बाद में आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर भी लगाना है ताकि आपका आधार नंबर है वो इसके साथ में लिंक हो जाए। इसके बाद में आपको यहाँ पर अपना जो जेंडर है वो सिलेक्ट करना होगा।
इसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी जो डेट ऑफ बर्थ है वो लगानी होगी और यहाँ पर upload self attested copy of documents supporting age proof है, तो आपको यहाँ पर आधार नंबर है या आपके पास में यदि मार्कशीट है तो वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर लोगे और यहाँ पर आपको जो फाइल है वो अपलोड कर देनी है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपना जो परमानेंट एड्रेस है वो लगा देना है, यानी यहाँ पर वार्ड नंबर वगैरह और यहाँ पर आपको हिंदी में और यहाँ पर आपको फिर से अंग्रेजी में, यानी पूरी डिटेल आपको यहाँ पर अपने एड्रेस की देनी होगी। और यहाँ पर आपको पिन कोड नंबर और यहाँ पर आपका डिस्ट्रिक्ट है और यहाँ पर आपका जो स्टेट है वो आ जाएगा। तो दोस्तों एड्रेस भरने के बाद में यहाँ पर आपको एड्रेस से संबंधित जो डॉक्यूमेंट्स है वो यहाँ पर अपलोड करने पड़ेंगे, या तो आपके नाम से हो या आपके माता पिता के नाम से या किसी के भी नाम से हो अपने परिवार में, तो उनका डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर सेल्फ अटेस्टेड जो अपलोड करना पड़ेगा। यानी पाँच एम बी तक की फाइल होनी चाहिए और जे पी जी में ही यहाँ पर फाइल है वो सपोर्ट करेगी। तो यहाँ पर दोस्तों आप एड्रेस से संबंधित क्या प्रूफ देना चाहते हो तो आपको यहाँ पर पहले सेलेक्ट करना होगा कि आप जो आधार कार्ड देना चाहते हो या अन्य कोई भी जो डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर उपलब्ध हैं तो वो आप इनमें से दे सकते हो। तो अब इसके बाद में आपको यहाँ पर आपकी जो फोटो है वो अपलोड करनी पड़ेगी। यदि आपके कोई स्पेशल कैटेगरी है तो वो आप यहाँ पर लगा सकते हो, जैसे लोकोमोटिव है या विजुअल है या डीप या डम है। यदि आप डिसेबल हैं तो आप यहाँ पर इनमें से कोई कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हो, अन्य है तो आप यहाँ पर अन्य लगा सकते हो। इसके बाद में the detail of है my family member already included in the electoral roll at the current address with whom I currently, तो आपको यहाँ पर अपने जो फैमिली मेंबर की डिटेल है वो यहाँ पर लगानी पड़ेगी और फैमिली मेंबर के साथ में आपकी रिलेशन क्या है वो आपको यहाँ से सिलेक्ट करना पड़ेगा और फैमिली मेंबर का आपको यहाँ पर जो एपिक नंबर है वो भी लगाना पड़ेगा, यानी आपको वोटर नंबर यहाँ पर लगाना पड़ेगा। फोटो लगाने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पर अपलोड फोटो पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से जो पेज है वो ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर अपनी जो फोटो है वो एडजस्ट कर लेनी है। तो दोस्तों आपकी फोटो इस प्रकार से सेटिंग होनी चाहिए। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो कॉर्नर दिए गए हैं तो इसके अंदर आपकी जब फोटो वो आनी चाहिए। आपको यहाँ पर गेट प्रीव्यू पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर सेव बटन पर क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप सेव बटन पर क्लिक करोगे तो आपकी फोटो यहाँ पर आ जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर ये डिटेल भरने के बाद में आपको थोड़ा नीचे आना होगा और जो डिक्लेरेशन दिए दे रखी है तो उसको आपको कंप्लीट करना होगा। यहाँ पर डिक्लेरेशन में दोस्तों आपको अपने विलेज का नाम लिखना होगा, जिस विलेज में आप रह रहे हो और आपका जन्म जहां पर हुआ है तो उस गांव का नाम आपको लिखना होगा, आपके स्टेट का नाम, आपके डिस्ट्रिक्ट का नाम और जब से आप यहाँ पर रह रहे हो तब से आपको यहाँ पर वो डिटेल है वो लिखनी पड़ेगी। यदि आप जन्म से रह रहे हैं तो आपके जन्म की तारीख ही यहाँ पर लगानी पड़ेगी, यानी डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर लगानी पड़ेगी। यदि आपने एज के प्रूफ में कोई अन्य दस्तावेज दिया है तो आपको यहाँ पर लगाना होगा। यदि आपने दिए गए दस्तावेज में से ही लगाए हैं तो आपको यहाँ पर कुछ नहीं लिखना, खाली छोड़ना है और यहाँ पर आपको अपना पैलेस लिखना है। यहाँ पर आज की डेट आ जाएगी और यहाँ पर आपको जो कैप्चा है वो लगा देना है और यहाँ पर प्रीव्यू एंड सबमिट पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार से प्रोसेसिंग चलेगी यहाँ पर। तो दोस्तों अब आपके सामने जो इस प्रकार से जो फॉर्म है वो आ जाएगा, यानी जो आपने अभी फॉर्म फिल किया है तो वो फॉर्म कंप्लीटली यहाँ पर आपको प्रीव्यू दिखा देगा। तो आप यहाँ पर जो भी डिटेल है वो चेक कर सकते हो। यदि आपकी डिटेल सही है तो आपको सबमिट बटन पर क्लिक करना होगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पर कंप्लीट डिटेल आ गई है और अब आप यहाँ पर सबमिट बटन पर क्लिक कर सकते हैं। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर सबमिट बटन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस प्रकार से जो एप्लीकेशन नंबर है वो आ जाएंगे। और अब आप यहाँ पर अपना जो स्टेटस है वो चेक करना चाहते हैं तो यहाँ से स्टेटस चेक कर सकते हैं और आप ये डिटेल है जो अपने पास में सेव रख सकते हैं। भविष्य में आपको ये काम देगी कि आपका यहाँ पर वोटर कार्ड बना है या नहीं बना, तो आपको इस डिटेल्स को यहाँ पर सेव रख लेना है। तो इस प्रकार से आप किसी का भी यहाँ पर वोटर कार्ड है वो बना सकते हैं।
उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप वीडियो को लाइक और शेयर कर देना, साथ में कमेंट बॉक्स में कमेंट भी लिख देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल के आइकन को दबा लेना ताकि आपको आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन इसी प्रकार से मिलते रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।